नमस्कार दोस्तों। So friends, Netaji Subhash Chandra Bose medical college Jabalpur देख सकते हैं। जबलपुर मेडिकल कॉलेज की ये ऑफिशियल वेबसाइट है और जैसा कि आप सभी लोग को मालूम है, जबलपुर मेडिकल कॉलेज में staff nurse की पोस्ट के लिए वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ की गई थी। एमपी ऑनलाइन के थ्रू आप लोगों ने ऑनलाइन लिखित परीक्षा दी। इसके बाद स्कोर कार्ड वेबसाइट पर जारी किया गया। स्कोर कार्ड के बाद डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन का शेड्यूल आपको प्रोवाइड कराया गया और फिर आप लोगों ने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कराया। फाइनली एक और लिस्ट वेबसाइट पे आ चुकी है। नीचे की तरफ आप लोग देख सकते हैं 11 सितंबर 2021 को एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ऐड कर दी गई, लिखा भी हुआ है list of candidates for document verification for the post of staff nurse. तो staff nurse की पोस्ट के लिए एक और लिस्ट यहाँ पे रहेगी। आप सभी लोगों को अपना अपना नाम लिस्ट में आप सर्च कर लेना है और यदि आपका जो नेम है लिस्ट में शामिल है तो अब आपको डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन आपको कराना है। डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन की डेट, टाइमिंग और प्लेस यहाँ पे क्या रहेगी और इसके अतिरिक्त जितनी भी इन्फॉर्मेशन आपको लिस्ट में दी जा रही पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर कर लेंगे। सबसे पहले इस वीडियो को आप पे लाइक करें, लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। जितनी भी लिस्ट वेबसाइट पे आ रही है, एकमात्र हमारा यूट्यूब चैनल सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे कवर कर रहा है। कोई भी जानकारी अब आपसे यहाँ पे ना छूटे, इसके लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें और आगे की लिस्ट की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं अपनी जानकारी की ओर। तो दोस्तों जो लिस्ट आपको ये जो दी जा रही है इसको मैं यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ और आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन जो जारी की गई जबलपुर मेडिकल कॉलेज द्वारा, ये सूचना आपको दी जा रही। अभी हाल ही में ये सूचना ऑफिशियली वेबसाइट पे दे दी गई। इसमें दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा भी हुआ है नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज जबलपुर से संबंधित चिकित्सालयों में रिक्त staff nurse के रिक्त पदों पर एमपी ऑनलाइन के माध्यम से भर्ती परीक्षा परिणाम उपरांत प्राप्त प्रवीणी सूची के आधार पर अभ्यर्थियों के दस्तावेज के सत्यापन किए जाने के पश्चात अभ्यर्थियों को दिनांक 25 अगस्त 2021 को दस्तावेज सत्यापन हेतु आमंत्रित किया गया था। उक्त दिवस को दस्तावेज सत्यापन हेतु उपस्थित नहीं हुए अभ्यर्थियों को पुनः अवसर प्रदान करते हुए एवं प्रतीक्षा सूची से सम्मिलित करते हुए निम्नलिखित अभ्यर्थियों का दिनांक 16 सितंबर 2021 प्रातः साढ़े दस बजे Netaji Subhash Chandra Bose medical college auditorium hall में आप लोग दस्तावेज सत्यापन हेतु आमंत्रित किए जाते हैं। तो बिल्कुल आप सब लोग यहाँ पे समझ चुके होंगे।
कि कुछ समय पहले लिस्ट यहाँ पे जारी की गई थी, डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था। 25 अगस्त 2021 डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन की लास्ट डेट थी। काफ़ी कैंडिडेट यहाँ पे अनुपस्थित यहाँ पे रहे, अनुपस्थित यहाँ पे पाए गए, मीन्स एबसेंट यहाँ पे रहे। उन सभी कैंडिडेट को पुनः अवसर दिया जा रहा है, एक मौका आपको यहाँ पे प्रदान किया जा रहा है। और इसके साथ साथ प्रतीक्षा सूची में से भी कैंडिडेट्स को सम्मिलित यहाँ पे कर लिया गया। तो अच्छी बात है कि वेटिंग लिस्ट में से भी कैंडिडेट को बुलाया जा रहा है और जो कैंडिडेट डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन नहीं करा पाए थे तो उनको भी दोबारा से अवसर दिया जा रहा। और ऐसे जितने भी कैंडिडेट्स के नाम नीचे लिस्ट में शामिल हैं, 16 सितंबर 2021 साढ़े दस बजे आपको डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कराना है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज जबलपुर का जो यहाँ पे ऑडिटोरियम हॉल है, यहाँ पे आप लोग अपना वेरिफिकेशन करवा लें। तो यहाँ पे जो कैंडिडेट्स हैं अन्य पिछड़ा वर्ग की कैटेगरी के यहाँ पर आएँगे, ओबीसी वाले और स्टाफ नर्स ओबीसी वाले सभी कैंडिडेट्स के नाम यहाँ पे शामिल किए गए। देख सकते हैं आपका नाम दिया गया है, आपके पिता या फिर पति का नाम दिया गया है, आपका डेट ऑफ बर्थ दिया गया है और आपका स्कोर मीन्स मार्क्स आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा दिए गए। अब बात कर लेते हैं कितने कैंडिडेट्स को इस लिस्ट में आप पे शामिल किए गए। तो देख सकते हैं कुल मिला के 75 कैंडिडेट हैं और इन सभी कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन अब आपको यहाँ पे कराना होगा। और डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन के लिए आपको बोला जा रहा है संलग्न प्रपत्र के अनुसार दो फोटो जैसा कि प्रवेश पत्र में हो, समस्त दस्तावेजों की मूल प्रति एवं दो छाया प्रति स्वयं द्वारा सत्यापित कर दस्तावेज सत्यापन हेतु निर्धारित समय पर उपलब्ध होना है। तो दोस्तों आपको ओरिजिनल फॉर्म में सारे डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, सर्टिफिकेट्स आपको ले जाने हैं और फोटोकॉपी का सेट भी आप लोग लेकर जाएंगे आपके डॉक्यूमेंट का। और फोटोकॉपी का जितना भी सेट है ये दो सेट आपको तैयार करके ले जाने हैं और ये जितना भी सेट आप लोग यहाँ पे तैयार करके ले जाएंगे सेल्फ अटेस्ट, तो स्वयं प्रमाणित करके मीन्स आपके सिग्नेचर हर फोटोकॉपी के सेट पे यहाँ पे होना चाहिए। तो ये सारी जानकारी आप लोग को यहाँ पे लेकर जाके उपस्थित होनी है। डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन आपको कराना है। इसके साथ साथ फोटोग्राफ भी आपको प्रोवाइड कराने हैं। तो जो भी आपके प्रवेश पत्र पे फोटोग्राफ आप लोगों ने चिपकाया था, मीन्स जो भी फॉर्म फिल करते समय आप लोगों ने अपना फ़ोटो लगाया था, तो वही फ़ोटो आपको यहाँ पे लेकर जाना है। डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन में आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो दो फ़ोटो आप लोग यहाँ पे अवश्य रूप से कैरी करके ले जाएं। इसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ एक फॉर्म आपको यहाँ पे दिया जा रहा है, यह फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना होगा डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन में। और यहाँ पे देखिए सिंपल सा फॉर्म है, अभ्यर्थी का नाम मीन्स आप लोग अपना नाम, आपके पिता का नाम, आपका रोल नंबर, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपकी कैटेगरी और लिस्ट में आप लोग जो है प्रवीण सूची, तो लिस्ट में आप लोगों की यहाँ पे श्रेणी थी तो कैटेगरी आप लोग प्रोवाइड कराएंगे और कौन से क्रमांक मीन्स लिस्ट में कौन से नंबर पे आप लोगों का नाम है तो वो नंबर आपको यहाँ पे दर्ज करना है। इसके बाद ये सारी लिस्ट आपको दे दी गई, ये डॉक्यूमेंट्स आपको वेरिफिकेशन के लिए तैयार रखने हैं। और यहाँ पे देखिए जैसा कि प्रवेश परीक्षा प्रवेश पत्र यहाँ पे लिखा हुआ है, यदि आपके पास है तो कुछ इस तरीके से आप लोग हाँ का जो निशान दिया गया है इस तरीके से आप लोग सही का निशान लगाएंगे। जैसे कि इसके बाद परीक्षा परिणाम की छायाप्रति, तो जो भी आपका यहाँ पे ऑनलाइन जो आपका यहाँ पे परीक्षा परिणाम था, मार्क्स आपके, उसका प्रिंट आउट आपके पास होगा, तो फोटोकॉपी ले जानी है। तो इस तरीके से आपको सही का निशान लगाते जाना है जो जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास यहाँ पे अवेलेबल हैं। और अंत में यहाँ पे लिखा भी हुआ है, उक्त समस्त अभिलेखों के दो सेट स्वप्रमाणित छायाप्रति लेकर उपस्थित हों और फोटोकॉपी का दो सेट आपको यहाँ पे लेकर जाना है सेल्फ अटेस्ट करके आपके डॉक्यूमेंट्स का। फिर आप लोग जो है अपना सिग्नेचर करेंगे, जो भी आपका साइन है, और ये वाला कॉलम आपको यहाँ पे खाली छोड़ना है, ये उनके द्वारा भरा जाएगा। तो दोस्तों पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की, उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी लोग को यहाँ पे मिल गया होगा। और बहुत ही अच्छी बात है, और कैंडिडेट्स को बुलाया जा रहा है डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन में। वेटिंग लिस्ट से भी कैंडिडेट्स को यहाँ पे सम्मिलित किया गया और उन कैंडिडेट्स को भी मौका दिया गया जो अपना डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन 25 अगस्त को यहाँ पे वेरिफिकेशन नहीं करा पाए। तो ऐसे सभी कैंडिडेट्स को अब डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कराना होगा। लाइक कर दें इस वीडियो को, सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। और दोस्तों ऐसी मेरी यहाँ पे उम्मीद है आगे लिस्ट यहाँ पे आ सकती है और भी लिस्ट यहाँ पे वेबसाइट पर जारी ज़रूर होंगी। कोई भी इन्फॉर्मेशन अब आपसे यहाँ पे ना छूटे, चैनल से जुड़े रहें, सब्सक्राइब करके रख लें। तो वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें, आगे की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.